Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, bike, scooter या कोई भी टू व्हीलर चलाते समय सेफ्टी के लिहाज से हेलमेट पहनना जरूरी होता है और हमें पहनना भी चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स, इससे जुड़ा हुआ एक सवाल है कि क्या हेलमेट पहनने से hair loss होता है, क्या बाल झड़ते हैं, इसी के बारे में आपको बताऊंगा। अगर बाल झड़ते हैं तो इससे कैसे बचा जाए ये भी मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक शानदार ऐप के बारे में बताना चाहूंगा। फ्रेंड्स, गर्मियों का मौसम बस आ ही गया, यानी एसी, कूलर्स और इन अप्लायंसेस को सपोर्ट करता हुआ घर का इन्वर्टर और बैटरीज। मार्केट में अब इन्हीं चीजों की डिमांड होगी। तो मेरे चैनल पे जितने भी retailers और dealers भाई है उनके लिए एक स्पेशल मैसेज है। Energy और electrical का सबसे बड़ा मार्केट प्लेस अब आपके हाथों में, जो कि है LockTheDeal App. इस पे आपकी दुकान के लिए सारे products जैसे इन्वर्टर्स, बैटरी, electrical के अप्लायंसेस और बहुत कुछ मिल जाएंगे। बड़े ब्रांड्स वो भी एक ही छत के नीचे मिलेंगे, जैसे एक्साइड, लुमिनस, लिव फास्ट, एमेरॉन और भी बहुत सारे ब्रांड्स। और दोस्तों, लिव फास्ट ब्रांड ने लॉन्च किया है एक नई रेंज ऑफ HKVA inverters जो घर और कमर्शियल सेगमेंट्स के लिए सूटेबल है। ये इन्वर्टर आपके घर या शॉप के सारे हेवी अप्लायंसेस को लोड उठा लेगा, जैसे AC, cooler, oven, printer, fridge और भी अलग-अलग अप्लायंसेस। तो आप पहले ही स्टॉक करके रख लीजिए क्योंकि इनकी डिमांड तो बढ़ेगी ही मार्केट में। किसी भी जानकारी के लिए, deals, offers, discounts जानने के लिए सीधा आप WhatsApp कर सकते हो। आपको स्क्रीन पे नंबर दिखाई दे रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो अभी download kijiye LockTheDeal App. अब फ्रेंड्स, इस बात में पूरी सच्चाई है कि अगर लगातार बहुत लंबे समय तक हेलमेट को पहना जाए तो उससे hair loss होता है, बाल झड़ते हैं। हालांकि हर एक आदमी का, इंसान का जो बाल होता है उसका ग्रोथ, उसका स्ट्रेंथ अलग-अलग होता है। सभी का बाल नहीं झड़ते, लेकिन बहुत से लोगों के बाल झड़ते हैं हेलमेट पहनने के वजह से। इसके पीछे कई कारण और इससे बचा भी जा सकता है। देखिए, जो सबसे पहला और मेन इंपॉर्टेंट कारण है वो है ट्रैक्शन एलोपीसिया। फ्रेंड्स, बेसिकली इस टाइम पे क्या होता है कि जो hair loss होता है वो लॉस होता है जब अगर हम लोग जो हेलमेट पहन रहे हैं उसका साइज सही नहीं है, वो बहुत ज्यादा टाइट है या हम लोग बहुत सही ढंग से हेलमेट को नहीं पहन रहे हैं, तो उससे क्या होता है कि जो हेयर फॉलिकल्स होते हैं हमारे, आसान लफ्जों में कहना हो तो जो हमारे स्कैल्प है, जो हमारा खोपड़ी है, उसमें बहुत सारे छोटे-छोटे छेद होते हैं जिससे हेयर निकलता है, जिसे हम लोग कहते हैं हेयर फॉलिकल्स। अब देखिए, एक इंसान में जो स्कैल्प है वहां पे 1 लाख से भी ज्यादा हेयर फॉलिकल्स होते हैं, लेकिन अगर जो हेलमेट हम पहन रहे हैं उसका साइज सही नहीं है, वो बहुत ज्यादा टाइट है या सही तरीके से नहीं पहना जा रहा है, तो उससे क्या होता है कि जो हेयर है उसमें टेंशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, वो बहुत ज्यादा खींचने लगता है, उसका पुलिंग बहुत ज्यादा होने लगता है, जिस वजह से जो हेयर फॉलिकल्स है वो डैमेज होने लगते हैं और इस तरह से जो Hair Fall का शिकायत देखने को मिलता है जो हमारा हेलमेट है उसके वजह से। इससे बचने के लिए आपको यह करना चाहिए, सबसे पहली बात तो जो भी जो हेलमेट आप पहन रहे हो उसका साइज सही होना चाहिए, सही तरीके से आप पहने, सही साइज का पहने। दूसरा, आप जो जो हमारा हेयर फॉलिकल्स को डैमेज होने से बचा सकते हैं कि अगर आप लगातार लंबी जर्नी कर रहे हैं और बहुत लंबे समय तक हेलमेट को पहन रहे हैं तो आप ये भी कर सकते हो कि कुछ देर में, यानी कि 1 घंटा, सवा घंटा, डेढ़ घंटा के बाद आप अपने Bike स्कूटर को रोक के जस्ट एक मिनट के लिए अपने हेलमेट को निकाल के आप दोबारा पहन लें। उससे भी क्या है कि जो हेयर फॉलिकल्स है उसके डैमेज होने का चांस बहुत ही कम हो जाता है। तो पहली बात तो साइज बहुत ज़्यादा मैटर करता है। फ्रेंड जो अगला पॉइंट है वो ये है कि जब हम लोग खास करके गर्मी के टाइम पे हेलमेट को लगातार पहन के रखते हैं तो स्वेटिंग बहुत ज़्यादा हो जाता है, बहुत ज़्यादा पसीना निकलने लगता है, जिसके वजह से क्या होता है कि जो हेलमेट का अंदर का जो पैडिंग है वो गीला हो जाता है, ठीक है, वहां पे स्वेट हो जाता है और इस वजह से हेलमेट का जो अंदर पैडिंग है वहां पे बैक्टीरिया एक्युमुलेट होने लगता है, उस वजह से भी Hair Fall होता है। इससे जो बचने का बेस्ट तरीका यह है कि आप जौन सा भी हेलमेट चुन रहे हो, आप बस इस बात का ख्याल रखें कि जो हेलमेट का अंदर का जो पैडिंग है, मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ठीक है, वो जो पैडिंग है वो रिमूवेबल होना चाहिए, वो इस तरह से निकल जाए अगर पैडिंग और वॉशेबल हो तो ये बेस्ट होता है। आप कुछ समय में यानी कि महीना, डेढ़ महीना या सवा महीना, गर्मी है तो करीब करीब बीस पच्चीस दिन में भी एक बार ये जो पैडिंग है उसे निकाल ले, उसे वॉश कर ले, उसे धो ले या उसे सुखा ले, कम से कम धोना नहीं है तो, और दोबारा आप उससे लगा ले। उससे क्या जो बैक्टीरिया एक्युमुलेट हुए वो ठीक हो जाएंगे। वो जो बैक्टीरिया है वो आपके जो स्कैल्प है, जो हेड है, वहां पे ट्रांसफर नहीं होंगे और उससे भी आपको बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। जो Hair Fall है वो भी रिस्की हो जाएगा आपका। तो आप पैडिंग का भी ख्याल रखें कि रिमूवेबल पैडिंग हो, वॉशेबल पैडिंग हो। एक और पॉइंट है फ्रेंड्स जिससे जो Hair Fall है वो हो जाता है कि आपका जो हेयर है अगर वो अनवॉश्ड है, वो बहुत ज़्यादा गंदा है और आप जो हमारा बहुत लंबे समय तक हेलमेट को पहन रहे हो तो उससे क्या होता है कि उससे भी इचिंग वगैरह का प्रॉब्लम आता है, डैंड्रफ वगैरह का प्रॉब्लम आ जाता है। तो आप उससे बचने के लिए आप हेयर को हमेशा वॉश करके रखें, उससे भी आपको फायदा देखने को मिल जाएगा। मैं यहाँ पे एक और चीज़ क्लियर कर दूं कि कोई ज़रूरी नहीं कि आप बहुत ज़्यादा महंगा लो, जितना आपका बजट हो आप उतना ही का हेलमेट लो। और कुछ तरीका है बचने का फ्रेंड्स कि जो हमारा बाला क्लावा होता है, जो जो हमारा राइडिंग गियर मास्क होता है, आप उससे भी यूज़ कर सकते हो। चाहे तो आप फुल फेस मास्क यूज़ कर लो या फिर उसी मास्क को आप जस्ट अपना हेड को छिपाने के लिए यूज़ कर लो। उससे भी क्या होता है कि जो हमारा इचिंग वगैरह का प्रॉब्लम है या जो हमारा हेयर फॉलिकल्स का डैमेज होने का प्रॉब्लम है वो सब दूर हो जाता है अगर आप उस बाला क्लावा को पहन के हेलमेट पहन लो, उसके बाद अपनी राइडिंग करो तो उससे फायदा हो जाएगा। वैसे इस बाला क्लावा के ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ ही मैं जो हमारा बाला क्लावा का बाइंग लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वैसे एक और तरीका है कि अगर बाला क्लावा नहीं है तो आप जो रुमाल है उसका भी यूज कर सकते हैं। जस्ट आप पहले रुमाल को बांध ले अच्छी तरीके से, डैमेज नहीं होना चाहिए हेयर, अच्छी तरीके से बांध ले, उसके बाद आप हेलमेट को यूज कर लो। जो भी हेलमेट आपके पास है आप उसे पहन ले, ये भी एक बेहतर तरीका है। तो फ्रेंड्स ये सब तरीके हैं जिससे आपका अगर Hair Fall हो रहा है और अगर जो हेलमेट है उसके वजह से हो रहा है तो आप उससे बच सकते हो। फ्रेंड्स बहुत से लोगों का डाउट था इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.